दोस्तों जब मैं कहता हूँ कि आप शुद्ध हिंदी नहीं बोल सकते तो कई लोग नाराज हो जाते हैं और उल्टी सीधी बातें भी कुछ लोग कमेंट बॉक्स में लिख देते हैं और कुछ लोग धार्मिक चश्मे से देखते हैं इस बात को और धार्मिक भेदभाव वाल बदोस्तों बहुताज को करतें करने लगते हैं वो नादान है वो नहीं जानते हैं उनकी बात करूज हरे हों करने लगते हैं कि आप शुद्ह हिंदी नहीं बोल सकता हूं दरसल कोई भी व्यक्ति कोई भी भाशा शुद्ध नहीं बोल सकता ऐसा मेरा मानना है क्योंकि हर भाशा में बहुत सारे शब्द दूसरी भाशाओं के शामिल रहते हैं अपनी इस बात को साबित करने के लिए आज मैं कुछ शब्द आपको बता रहा हूँ ताबूत ताज तार ताजा और ताजी सिर्फ इतने ही शब्द बताऊंगा आज हलांके बहुत सारे शब्द हैं मेरे पास आगे बताता रहूँगा लेकिन आज सिर्फ यही शब्द इनके बारे में मैं आपको बताता हूँ लेकिन उससे पहले आपसे पोचना चाहूंगा कि ये किस भाशा के शब्द हैं ताबूत ताज तार ताजा और ताजी हो सकता है आप में से कुछ लोग कहें कि ताबूत अर्दू का है या ताज हिंदी का है तार हिंदी का है ताजा ताजी अर्दू का है या कुछ लोग कहें ये फारसी या अरबी का है मतलब अंदाजा लगाएंगे लेकिन सटीक जानकारी अब मैं आपको दे रहा हूँ नोट कीजिए सबसे पहले ताबूत ताबूत कौफिन को कहते हैं जिसमें क्रिश्चन्स लोगों की डेड बोडी को रखा जाता है और दफनाया जाता है हमारे हां हिंदी में कई मिसालें भी चलती हैं जैसे ताबूत में आखरी कील ठोकना वगरा वगरा ताबूत अरदू का जो लोग समझते हैं वो ये जान लें कि ताबूत दरसल अरबी भाशा का है अरबी से अर्दू में आया और हिंदी में आया ताबूत को हिंदी में क्या कहते हैं जरा बताईए तो अगर कोई बता सकें तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा ताबूत को हिंदी में क्या कहते हैं और आप जो शब्द बताएंगे जरा ये भी बताईगा कि आप उस शब्द का इस्तेमाल भी करते हैं या आपने ढून ढान कर किसी तरह से मुझे बता दिया है जरूर बताईएगा अगला शब्द है ताज आप मेंसे कुछ लोग कहेंगे कि भई ताज को तो हिंदी में मुकुट कहते हैं बिलकुल सही बात है ताज को हिंदी में मुकुट कहते हैं अंग्रेजी में क्राउन कहते हैं लेकिन ताज शब्द का भी इस्तेमाल आप मेंसे ज्यादातर लोग खूब करते हैं बलके यूं कहूँ कि मुकुट से ज्यादा ताज शब्द का इस्तेमाल होता है तो जान लीजिए कि ताज फारसी भाशा का शब्द है और इसके बाद तार तार शब्द हिंदी में खुब चलता है उर्दू में चलता है लेकिन आप ये जान लीजिए कि तार फारसी भाशा का शब्द है हिंदी का नहीं है आप तो मुझे ये बताइए कि तार को हिंदी में क्या कहते हैं आपके पास डिक्षनरीज होंगी यानिके शब्द कोश उनमें देखकर बताएगा कि तार को हिंदी में क्या कहते हैं आप जब बताएंगे तो मुझे भी मालूमात मिलेगी ग्यान मिलेगा मेरी मालूमात में इजाफा होगा बुरा मत मानिएगा मैं आपको चैलेंज नहीं कर रहा हूँ इसको धर्म के चश्मे से मत देखेगा हिंदी हिंदूओं की और उर्दू मुसल्मानों की ऐसा भी मत सोचिएगा ये सिर्फ नौलिज की बात है आप मुझे नौलिज दें मैं आपको दूँ तो बताईएगा जरूर के तार को हिंदी में क्या कहते हैं अगला शब्द है ताजा ताजा तो आप फ्रेश को कहते हैं ना कहते हैं ना बिलकुल सही बात है फ्रेश को ताजा कहते हैं लेकिन ताजा तो अर्दू में चलता है साहब हिंदी में क्या कहते हैं ताजा यहां यह बता दू कि ताजा फारसी भाशा से आया ताजा फ्रेश ठीक है ना तो ताजा को हिंदी में क्या कहते हैं मुझे जरूर बताएगा एक शब्द ताजी भी चलता है कई लोग कहते हैं वे ताजी सबजियां ताजी रोटी ये वो ताजी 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 लेकिन क्या आप जानते हैं कि जिस सेंस में आप लोग ताजी का इस्तिमाल करते हैं उस सेंस के लिए तो ताजी का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए बलके ताजा का इस्तिमाल करना चा ताजी का मतलब फ्रेश नहीं है तो फिर क्या है नोट कीजिए ताजी वैसे फार्सी का ही है लेकिन इसका मतलब है अरेबियन अरबी अरबी भाशा तेज दोड़ने वाला अरबी घोड़ा अरबी कुटा और भी कई अरथ है ताजी के लेकिन ताजी का अरथ फ्रेश तो बिल जिना कि मज़ेदार जानकारी मैं आपके लाता रहूंगा देखते रहे ये माई हिंदी माई अर्दू मैं हूं मुईन शम्सी और ये चैनल आपकी दूाओं से तरक्की कर रहा है फल फूल रहा है आपकी महबतें आपका प्यार जो मिल रहा है उसके लिए आप सब का बहुत ब